हेलो दोस्तों, कैसे हैं आप सब? I hope कि आप सब बहुत अच्छे होंगे। दोस्तों, स्वागत है आप सभी का एक बार फिर से आपके अपने चैनल Rekha's Beauty World में। दोस्तों, आज मैं आप लोगों को facial का डेमो देने वाली हूँ और facial में मैं आप लोगों को essential oil का यूज बताऊंगी। आप लोगों के काफी टाइम से कमेंट्स आ रहे थे कि मैम facial में essential oil को हमें किस तरह से यूज करना चाहिए वो बता दीजिए। तो हाँ, आज के facial में मैं आप लोगों को Step by Step बताऊंगी कि essential oil का हमें किस तरह से यूज करना चाहिए facial में। तो वीडियो को एंड तक पूरा जरूर देखिएगा फुल नॉलेज के लिए। तो दोस्तों, आज का जो हमारा facial है हम उसमें यूज करने वाले हैं ये न्यूट्री ग्लो की Wine Facial kit हम यूज करेंगे। इसमें आप लोगों को छह स्टेप मिल जाते हैं, सिक्स स्टेप facial किट है ये। Cleanser, scrub, gel, cream pack and serum आप लोगों को इसमें मिलता है। ये दोस्तों बड़ा वाला facial किट है। इसका जो एमआरपी है वो सेवन हंड्रेड रुपीज है, बट मैंने इसे ऑनलाइन परचेस किया था तो ऑफर चल रहा था, तो मैंने ऑफर में इसे तीन सौ पंद्रह रुपए में, थ्री हंड्रेड फिफ्टीन रुपीज में इसे परचेस किया है। तो काफी अफोर्डेबल है, इजीली आप इसे बाय कर सकते हैं। ये देखिए इस तरह से इसमें डिब्बियों में प्रोडक्ट है, तो काफी अफोर्डेबल आप लोगों को पड़ेगा और इसका रिजल्ट काफी अच्छा है। मुझे तो काफी अच्छा इसका रिजल्ट लगा था क्योंकि इसे मैं पहले यूज कर चुकी हूँ। अभी आप लाइव रिजल्ट भी आप, आप लोग इसका देख लीजिएगा, बाकी आप खुद भी इसको ट्राई कीजिएगा, यूज करके देखिएगा। तो चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं बिना किसी डिले के। जैसे कि मैंने आप लोगों को बताया कि आज मैं facial में आप लोगों को essential oil का यूज करना बताऊंगी, किस तरह से हमें facial में essential oil का यूज करना चाहिए। तो दोस्तों ये नेचुरल इसका फ्रैंकिनसेंस ऑयल है, essential oil है, आप कोई भी essential oil ले सकते हैं। इसको हमें किस तरह से facial में यूज करना है, तो दोस्तों पूरे facial में हमें essential oil की सिर्फ फोर टू फाइव ड्रॉप ही यूज करनी है, इससे ज्यादा हमें essential oil को यूज नहीं करना है। अगर आप इसे सही तरीके से यूज नहीं करेंगे तो आपको पॉजिटिव रिजल्ट की जगह नेगेटिव रिजल्ट भी मिल सकते हैं। तो सिर्फ फोर टू फाइव ड्रॉप्स आपको यूज करनी है पूरे facial में, इस चीज का आपको ध्यान रखना है। अब ये फोर टू फाइव ड्रॉप हमें किस तरह से यूज करनी है, कहाँ कहाँ पे यूज करनी है, तो जो सबसे फर्स्ट ड्रॉप होगी वो हमें यूज करनी है पैच टेस्ट के लिए, ठीक है। फर्स्ट ड्रॉप हमें पैच टेस्ट करना है, एक कॉटन लेना है, एक वेट कॉटन लेना है, उस पर एक ड्रॉप हमें essential oil का essential oil लेना है और उस पैड को, उस essential oil को क्लाइंट को स्मेल कराना है, ठीक है। जब क्लाइंट उसे स्मेल करता है तो आपको पता लग जाएगा कि वो essential oil जो है वो क्लाइंट को सूट कर रहा है या नहीं कर रहा है। कई बार क्या होता है कि हर एक ऑयल हर एक क्लाइंट को सूट नहीं करता और उनको हेडेक वगैरह की दिक्कत होने स्टार्ट हो जाती है। तो अगर आप उनको पहले से पैच टेस्ट नहीं करेंगे तो फिर आपको बाद में दिक्कत हो सकती है, क्लाइंट रिलैक्स होने की जगह और ज्यादा उन्हें दिक्कत होने लग जाएगी। तो इससे अच्छा है कि आप पहले ही पैच टेस्ट कर लें ताकि आपको सारे पॉजिटिव रिजल्ट मिले, ठीक है। अगर क्लाइंट पहले से बोलता है आपको कि मैं इस essential oil को यूज कर चुकी हूँ और मुझे इससे कोई दिक्कत नहीं होती है, तो आप डायरेक्ट यूज कर सकते हैं। तो फर्स्ट ड्रॉप आपको हमेशा पैच टेस्ट के लिए यूज करना है, ठीक है। जो सेकेंड ड्रॉप होगी दोस्तों वो हम यूज करेंगे टोनर में। जब हम फेस को टोन करेंगे facial के दौरान, जो भी हम टोनर यूज कर रहे हैं, लाइक रोज वाटर यूज कर रहे हैं, तो एक ड्रॉप हमें उस टोनर में मिक्स करनी है, देन फेस को अच्छे से टोन करना है। तो सेकंड दो ड्रॉप हो गई हमारी एंड थर्ड ड्रॉप जो आप यूज़ करेंगे essential oil की, वो हम यूज़ करेंगे स्क्रब में। जब हम फेस पर स्क्रब को अप्लाई करेंगे तो स्क्रब में हम एक बूंद essential oil को अच्छे से मिक्स कर लेंगे और उसके बाद हम स्क्रब को पूरे फेस पर अप्लाई करेंगे। तो तीन ड्रॉप हो गई एंड जो फोर्थ ड्रॉप होगी हमारी, वो हम यूज़ करेंगे मसाजिंग क्रीम में। जो हमारा मसाजिंग क्रीम या फिर जेल जो भी है, आप उसमें एक ड्रॉप को अच्छे से मिक्स कर लीजिए और उसके बाद हमें फेस पर अच्छे से मसाज देना है, ठीक है? लास्ट ड्रॉप होगी हमारी पैक में। एक ड्रॉप हम पैक में मिक्स करेंगे और फिर पूरे फेस पर अच्छे से पैक को अप्लाई कर देंगे। इस तरह से फोर टू फाइव ड्रॉप्स आपको अपने पूरे facial में एसेंशियल ऑयल्स की यूज़ करनी है। इससे ज़्यादा essential oil को हमें यूज़ नहीं करना है। ये बहुत ही कम क्वांटिटी में यूज़ होता है और बहुत ही बेस्ट रिजल्ट आपको देता है। तो चलिए स्टार्ट करते हैं आज का facial essential oil के साथ।
तो दोस्तों, हमारी किट का फर्स्ट स्टेप है डीप क्लिनजिंग। तो सबसे पहले हमें क्लिनजिंग करनी है। क्लिनजिंग करने से पहले मेक श्योर कि आपका फेस अच्छे से क्लीन होना चाहिए, फेस पर कोई मेकअप वगैरह नहीं होना चाहिए। अगर मेकअप वगैरह लगा हुआ है तो आप उसे पहले वेट कॉटन से अच्छे से क्लीन कर लीजिएगा। तो मैंने अभी यहाँ पे फेस पर, फेस को पहले से अच्छे से क्लीन किया हुआ था, मेरे फेस पर कुछ भी नहीं लगा हुआ था और मैं डायरेक्ट यहाँ पर फर्स्ट स्टेप में हमारा क्लिनजिंग कर रही हूँ। तो इस तरीके से आपको सर्कुलर मूवमेंट्स में क्लिनजिंग करनी है। क्लिनजिंग में हम कोई मसाज का स्टेप नहीं करेंगे। टू टू थ्री मिनट हमें सर्कुलर मूवमेंट्स में ओनली मसाज करनी है, मसाज के स्टेप्स नहीं करने। सिर्फ हमें फेस पर से जो भी हमारी डस्ट, मिट्टी, धूल मिट्टी है, पॉल्यूशन है, उसको फेस पर से निकालना है और नेक्स्ट स्टेप के लिए हमें फेस को रेडी करना है। तो अच्छे से हमें टू टू थ्री मिनट्स तक डीप क्लिनजिंग करनी है। हम वाटर टच लेते जाएंगे, पानी का थोड़ा सा टच लेते जाएंगे एंड इस तरीके से हमें नेक को भी कवर करना है और अच्छे से क्लिनजिंग कर लेंगे। तो इस तरीके से आप क्लिनजिंग कर लीजिए। नेक्स्ट दोस्तों, फेशियल टिश्यू की हेल्प से या फिर वेट कॉटन की हेल्प से हम फेस को अच्छे से क्लीन कर लेंगे और आपको फेस को अच्छे से दो से तीन बार क्लीन करना है ताकि जो क्लिनजर है वो फेस पे से पूरी तरह से हट जाए। अगर आप एक ही बार क्लीन करेंगे तो एक बार में फेस अच्छे से क्लीन नहीं होता है, तो अच्छे से आपको दो से तीन बार क्लीन करना है ताकि क्लिनजर फेस पे से हट जाए। क्योंकि अगर क्लिनजर फेस पे रह गया तो क्लिनजर के साथ साथ जो हमने फेस पे से डस्ट वगैरह हटाया है क्लिनजर के थ्रू, वो भी हमारे फेस पे रह जाएगा और नेक्स्ट स्टेप में वो मिक्स हो जाएगा। तो इस तरीके से फेस को हमें बहुत ही अच्छे से क्लीन करना है ताकि जो क्लिनजर है वो फेस पे ना रह जाए, ठीक है। नेक्स्ट स्टेप में दोस्तों हम फेस पर अच्छे से टोनिंग करेंगे और टोनिंग के लिए मैंने यहाँ पर एक कॉटन पैड लिया है एंड रोज वाटर का यूज कर रही हूँ मैं फेस को टोन करने के लिए। कॉटन पैड पर हम इस तरीके से रोज वाटर ले लेंगे और इसी में हम वन ड्रॉप essential oil भी डालेंगे, ठीक है। कॉटन पर ही हम एक बूंद essential oil का लेंगे और उसके बाद हम फेस को अच्छे से टोनिंग करेंगे डैब डैब करते हुए। इस कॉटन पैड को हम अच्छे से पूरे फेस पर डैब डैब करते हुए इस तरीके देखिए मैं किस तरह से कर रही हूँ, पूरे फेस पर हमें फेस को अच्छे से टोन करना है। इसमें हमने एक ड्रॉप essential oil का मिक्स कर लिया, तो इस तरीके से वन ड्रॉप हमारा जो है टोनिंग में यूज़ हो रहा है essential oil को। तो फेस को अच्छे से टोन करना है, आपको नेक भी कवर करना है। तो ये मैंने फेस पर टोनिंग कर ली है। उसके बाद हमारा नेक्स्ट स्टेप होगा स्क्रब। स्क्रब में दोस्तों मैंने one drop essential oil mix कर लिया था एंड पूरे फेस पर हम इस तरीके से अप्लाई कर देंगे। अप्लाई करने के बाद हम दो मिनट के लिए स्क्रब को इस तरीके से छोड़ देंगे। दो मिनट बाद पूरे फेस को अच्छे से गीला कर लेंगे एंड गीला करने के बाद हमें सर्कुलर मूवमेंट्स में मसाज देनी है। इस तरीके से हमें सर्कुलर मूवमेंट्स में मसाज देनी है। कोई मसाज का स्टेप हमें यहाँ पे फॉलो नहीं करना है। सिर्फ फोर टू फाइव मिनट हमें स्क्रब करना है और सर्कुलर मूवमेंट्स का हमें सिर्फ यूज़ करना है। ये जो हमारा स्क्रब है Wine Facial का, इसका जो टेक्सचर है वो जेल बेस स्क्रब है ये और इसका टेक्सचर बहुत ही स्मूथ है। इसकी जो पार्टिकल्स हैं स्क्रब में बहुत ज़्यादा हार्श नहीं है, बहुत स्मूथ से पार्टिकल्स हैं पार्टिकल्स हैं तो फेस पर आपको ज़्यादा लगता भी नहीं है। कुछ फेशियल्स में होता है कि स्क्रब में होता है कि उसके जो पार्टिकल्स होते हैं वो बहुत ज़्यादा हार्श होते हैं तो वो फेस पर चुभते हैं, तो इस तरीके का इसमें आपको को, कोई दिक्कत नहीं होगी। तो बहुत स्मूथ सा ये हमारा स्क्रब है, तो अच्छे से आपको स्क्रबिंग करनी है four to five minute circular movements का यूज़ करते हुए। तो ये मैंने स्क्रबिंग कर ली है और उसके बाद आपको क्या करना है, इसको भी हमें जिस तरीके से हमने क्लिनजर को क्लीन किया था सेम उसी तरीके से हम स्क्रब को भी फेस पर से अच्छे से क्लीन कर लेंगे। इसको भी हमें दो से तीन बार अच्छे से क्लीन करना है ताकि जो स्क्रब के पार्टिकल्स हैं वो फेस पर न रह जाएँ। स्क्रब हमारा फेस पर से अच्छे से आपको हटाना है। ये नहीं कि सिर्फ एक बार क्लीन किया हो गया, आपको दो से तीन बार अच्छे से क्लीन करना है जब तक हमारा स्क्रब अच्छे से क्लीन ना हो जाए। आप फेस को चाहें तो वॉश भी कर सकते हैं, लेकिन क्लाइंट को वॉश करने के लिए नहीं बोल, बोल सकते हैं आप। तो क्लाइंट के फेस को हम अच्छे से क्लीन करेंगे दो से तीन बार। नेक्स्ट दोस्तों हम फेस पर स्टीम देंगे। स्टीम देने के लिए हम यूज़ करेंगे सोडा बाइकार्बोनेट सॉल्यूशन की स्ट्रिप। जहाँ पर हमें लग रहा है कि वाइट हेड की प्रॉब्लम हमें ज़्यादा है, वाइट हेड ब्लैक हेड बहुत ज़्यादा है, तो वहाँ पर हम सोडा बाइकार्बोनेट सॉल्यूशन की स्ट्रिप यूज़ कर सकते हैं जिससे कि वो इजीली रिमूव हो जाते हैं। तो मैंने ये थोड़ा सा सोडा लिया है, जो घर में खाने का सोडा यूज़ होता है, उसे मैं पानी में मिक्स कर लूँगी। गर्म पानी होना चाहिए, बहुत ज़्यादा तेज़ नहीं, नॉर्मल गर्म पानी हम ले लेंगे और इसमें हम कॉटन की स्ट्रिप लेंगे। कॉटन की स्ट्रिप को हम इसमें डिप करेंगे एंड नोज़ एरिया पर लगा लूँगी मैं इसे, क्योंकि मेरे जो वाइट हेड थे वो नोज़ एरिया पर दिख रहे थे मुझे, तो मैंने वाइट हेड के लिए रिमूव करने के लिए इजिली नोज़ एरिया पर स्ट्रिप को रख लिया है और ऊपर से मैं स्टीम दे रही हूँ। इस प्रोसेस को आप पूरे फेस पर भी फॉलो कर सकते हैं, वो मैंने आपको शुरू की फेशियल्स की वीडियो में बता रखा है, तो आप उन वीडियोस को भी ज़रूर देख लीजिएगा। तो इस तरीके से आप लोग स्टीम दे लेंगे हम फेस पर थ्री टू फाइव मिनट के लिए हम अच्छे से स्टीम दे लेंगे। इससे क्या होगा कि आपके जो वाइट हेड हैं बहुत इजीली रिमूव हो जाएंगे, बहुत मेहनत नहीं करने की पड़ेगी आपको रिमूव करने के लिए। अपने आप खुद ब खुद हल्का सा अगर प्रेस करेंगे आप स्किन को तो वो रिमूव हो जाएंगे। तो इस तरीके से आप इस का यूज़ कर सकते हैं। उसके बाद मैंने ये हल्का सा एंटीसेप्टिक लिया कॉटन पर, अपने वाइट हेड्स को मैंने अच्छे से रिमूव कर लिया और then हम नेक्स्ट स्टेप पे जाएंगे। तो इजीली बहुत रिमूव हो जाते हैं, आपको बिल्कुल भी स्किन को ज़्यादा प्रेस नहीं करना पड़ता, क्योंकि जो एक्सट्रैक्टर होता है, जो हमारा वाइट हेड रिमूवर होता है, उसे हम बहुत ज़्यादा प्रेस करके निकालते हैं तो वो हमारी स्किन पर मार्क भी छोड़ सकते हैं, तो बहुत ज़्यादा उसे प्रेस नहीं करना चाहिए। अगेन हम थोड़ा सा कोल्ड कंप्रेशन देंगे स्किन पर, तो उसके लिए हम रोज़ वाटर लेंगे एंड स्किन को अच्छे से टोन कर लेंगे।
नेक्स्ट स्टेप है दोस्तों किट का हमारा नरिशिंग जेल। इस जेल से हम फेस पर अच्छे से मसाज करेंगे। जो भी हमारे मसाज के स्टेप्स होते हैं, facial massage के स्टेप्स को फॉलो करते हुए हम मसाजिंग जेल से अच्छे से स्किन पर मसाज करेंगे। तो मैंने जर्नल एप्लीकेशन किया है। और इसके बाद हमारा क्रीम है तो क्रीम एंड जेल से आप 10-10 मिनट तक मसाज कर सकते हैं। जेल पर आप यहाँ पर अल्ट्रासोनिक मशीन का भी यूज़ कर सकते हैं। अल्ट्रासोनिक मशीन्स का यूज़ करके आप जेल को अपनी स्किन में इजीली पेनिट्रेट करवा सकते हैं। अल्ट्रासोनिक मशीन नहीं है तो आप नॉर्मल मसाज कर सकते हैं। जो भी मसाज के हमारे स्टेप्स होते हैं उन सारे स्टेप्स को फॉलो करते हुए हम नरिशिंग जेल का यूज़ करते हुए मसाज कर लेंगे। तो ये सारे मसाज के जो स्टेप मैं कर रही हूँ, ये मैंने आपको डिटेल वीडियो दिया हुआ है, थ्योरी में बताया हुआ है एंड demo भी दिया हुआ है विद नेम। तो आप मैं लिंक दे दूंगी डिस्क्रिप्शन बॉक्स में। आप सारे मसाज के स्टेप्स के लिए प्रॉपर तरीके से मैंने सारे मसाज के स्टेप्स आप लोगों को बताए हुए हैं कि किस तरह से हमें करना चाहिए, कौन कौन से हमारे मसाज के स्टेप्स होते हैं, कितनी तरह की हमारी मसाज होती है, सब कुछ बताया हुआ है। मसाज की पूरी थ्योरी आप लोगों को दी हुई है। प्लेलिस्ट में मसाज नाम से एक प्लेलिस्ट है, तो उसमें भी आपको सारे वीडियोस मिल जाएंगे मसाज के, तो आप वो प्लीज़ वीडियोस देख लीजिएगा मसाज के लिए। तो इस तरीके से मैंने जेल से अच्छा प्रॉपर तरीके से सारे स्टेप्स को फॉलो करते हुए फेस पर अच्छे से मसाज को कर लिया है। Then हमारा नेक्स्ट स्टेप होगा, नेक्स्ट स्टेप है दोस्तों हमारा wine facial kit का वाइटनिंग क्रीम। क्रीम से हम 10 मिनट तक मसाज करेंगे प्रॉपर तरीके से। फिर से हम facial massage के स्टेप्स को फॉलो करते हुए प्रॉपर 10 मिनट तक हम अच्छे से facial massage करेंगे। 10 मिनट हमने जेल से मसाज किया एंड 10 मिनट हम प्रॉपर तरीके से क्रीम से मसाज करेंगे। तो सारे मसाज के स्टेप्स को फॉलो करते हुए हम क्रीम के साथ भी मसाज कर लेंगे। इस तरीके से 20 मिनट की हमारी प्रॉपर facial massage कंप्लीट हो जाएगी। तो 15 से 20 मिनट तक टोटल आपको facial massage करनी होती है आ, सारे स्टेप्स को फॉलो करते हो ताकि आपको बहुत ही अच्छा रिजल्ट मिले, क्योंकि जो मसाज होती है वो आपके ब्लड सर्कुलेशन को इम्प्रूव करती है, आपकी ग्लैंड्स की एक्टिविटी को इम्प्रूव करती है, जिससे आपको एक अच्छा ग्लो मिलता है। दोस्तों नेक्स्ट हमारा जो स्टेप है वो है पैक। तो ये मैंने पैक ले लिया है एंड पैक में हमें कुछ भी मिक्स करने की नीड नहीं पड़ेगी, क्योंकि इसकी जो कंसिस्टेंसी थी इस तरह की सी थी कि इजीली अप्लाई हो गया। तो इस तरीके से मैं पूरे फेस पर पैक को अप्लाई कर लूँगी। आपको पूरे फेस पर भी लगाना है एंड नेक पर भी आप लगा लीजिए। एंड लगाने के बाद पैक को हम दस पंद्रह मिनट के लिए छोड़ देंगे, जब तक ये सेमी ड्राई होता है उतनी देर के लिए हम छोड़ देंगे। तो ये मैंने पूरे फेस पर अप्लाई कर ली कर लिया, आप देख सकते हैं। दोस्तों उसके बाद हम पैक को अच्छे से इमल्सीफाई करके हटाएंगे। पैक को अच्छे से वाटर से गीला कर लेंगे एंड वाटर टच के साथ हल्का हल्का इस तरीके से हम इमल्सीफाई करेंगे। डायरेक्ट में पैक को नहीं हटाना, तो अच्छे से इमल्सीफाई करेंगे। Then हम फेशियल टिश्यू की हेल्प से या वेट कॉटन की हेल्प से अच्छे से क्लीन कर लेंगे प्रॉपर तरीके से। दो से तीन बार हम फेशियल जो पैक है हमारा उसको क्लीन कर लेंगे, ठीक है। उसके बाद हमारा नेक्स्ट स्टेप है दोस्तों, नेक्स्ट है दोस्तों हमारा रॉयल टच सीरम। तो अभी हम फेस पर इवनली सीरम को अप्लाई कर देंगे, जो किट में हमारा साथ में आया है ये सीरम।
तो सीरम को अप्लाई कर दूंगी मैं फेस पर इस तरीके से। तो ये हमारा किट का लास्ट स्टेप था सीरम। सीरम अप्लाई करने के बाद दोस्तों अप्लाई करना है मॉइस्चराइजर। मॉइस्चराइजर की नीड मुझे नहीं लग रही थी तो मैंने मॉइस्चराइजर नहीं लगाया है। सीरम अप्लाई करने के बाद मैंने डायरेक्ट अप्लाई किया है एसपीएफ, तो मैंने ये लैक्मे का एसपीएफ लगाया है। facial करने के बाद आपको एसपीएफ ज़रूर लगाना है। अगर आपने डे टाइम में facial किया है तो आप एसपीएफ लगाना बिल्कुल भी मत भूलिएगा, ताकि आपके जो facial का रिजल्ट है वो बेस्ट रिजल्ट आपको मिले। तो इस तरीके से मैं जो एसपीएफ है हमारा उसका एक लेयर पूरे फेस पर लगा दूंगी। इसको इसके साथ मैं मसाज नहीं करूंगी लगाने के बाद, बस एक लेयर लगा के छोड़ देनी है, अपने आप ही स्किन में अब्जॉर्ब हो जाएगा। तो नेक एंड फेस पूरे को अच्छे से कवर करते हुए हम एसपीएफ लगा लेंगे। तो इस तरीके से इन सारे स्टेप्स को फॉलो करते हुए आप दोस्तों बहुत अच्छे से अपना खुद का self facial कर सकते हैं घर पर ही facial kit के साथ, wine facial kit के साथ। बहुत अच्छा रिजल्ट आपको मिलेगा, ज़रूर ट्राई कीजिएगा। एंड आशा करती हूँ कि आज का ये वीडियो आप लोगों को अच्छा लगा होगा। वीडियो अच्छा लगा हो तो प्लीज़ वीडियो को लाइक ज़रूर कीजिएगा और मुझे कमेंट करके भी ज़रूर बताएगा कि आपको आज का वीडियो कैसा लगा। आप मुझे कमेंट करते हैं तो मुझे बहुत अच्छा लगता है, मुझे मोटिवेशन मिलता है और वीडियोज़ बनाने के लिए। तो प्लीज़ कमेंट करके ज़रूर बताइएगा एंड वीडियो को लाइक ज़रूर कीजिएगा एंड वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर भी कीजिएगा। और अभी तक आपने अगर चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब भी कर लीजिएगा, पास ही बने बेल आइकन को प्रेस करके ऑल पे क्लिक कर लीजिएगा ताकि आपको आने मेरे आने वाले सारे वीडियोस के नोटिफिकेशन मिलते रहेंगे। और अगर आप एक ब्यूटिशियन का कोर्स करना चाहते हैं स्किन मेकअप एंड हेयर, तो मैंने उससे रिलेटेड भी बहुत सारे वीडियोस अपलोड किए हुए हैं theory n demos के, तो वो भी आप ज़रूर चेकआउट कर लीजिएगा, देख लीजिएगा सारे वीडियोस को एंड थ्योरी के नोट्स भी बना सकते हैं आप। तो चलिए दोस्तों जल्दी ही मिलते हैं अपने नेक्स्ट वीडियो में, तब तक ख्याल रखिए अपना, अपनों का यूं ही प्यार बढ़ती रहे। Take care, thanks for watching, love you all, bye bye.